हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। Lesson 4 में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का जो टॉपिक है स्कीमेटिक एंड सर्विस मैनुअल जो ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। इस वीडियो के अंदर में मैं दो चीज़ कवर करूँगा, तीन चीज़ें कवर करूँगा। एक तो स्कीमेटिक, ठीक, सिस्टम ऑन चिप और कॉम्बाइन, ये तीनों एक साथ में क्लियर करूँगा। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ स्कीमेटिक के अंदर में। स्कीमेटिक में से जितने भी इतने ब्रांड दिए गए हैं, जिसमें से आपको जो भी आपकी रिक्वायरमेंट जो भी रहेगी उसके अनुसार से आप इस डायग्राम को आप ओपन करेंगे, जो भी मॉडल लेना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी एक मॉडल ले लेता हूँ, जैसे कि एग्जांपल मैं लेता हूँ सेवन ए, सेवन ले लेता हूँ, चलिए सेवन ए ही लेता हूँ। सेवन ए का मैं डायग्राम ओपन करता हूँ और उसका लेआउट देखिए। डायग्राम में ये दोनों जोड़ी है, कौन कौन सा, लेआउट और स्कीमेटिक डायग्राम। इन दोनों के बगैर दोनों अधूरे हैं। अगर इसमें हम लेआउट की बात किए तो जो लेआउट है हमारा, ये हमारी बोर्ड की डिज़ाइन है। यदि हम बोर्ड को देखते हैं तो बोर्ड के अंदर में हमको ये सारी नंबर नहीं मिलता, कुल मिलाकर के इसकी डिज़ाइन दे करके उसको एक नाम दिया गया है। हम क्या है, बोर्ड के अंदर में रजिस्टर बोलते हैं, तो रजिस्टर तो बहुत सारे बोर्ड में लगे हुए हैं ना, तो सबको हम रजिस्टर बोलते हैं, ठीक है। उसको हम नाम नहीं दे सकते, तो इसीलिए इसमें क्या होता है कि लेआउट के अंदर में हर एक कंपोनेंट का यहाँ पर नाम दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर सी ग्यारह जीरो दो, डी ग्यारह जीरो एक, है ना, आर बारह जीरो दो, तो ये सारे इनके नाम हैं। और design same to same match किया जाता है, उसी के अनुसार से, उसी के अकॉर्डिंग जितनी भी डिज़ाइन है कि वो लेफ्ट राइट लगा है कि राइट लेफ्ट लगा है, है ना, कि ऊपर से नीचे लगे हैं, तो उसी के डिज़ाइन के अनुसार से इसको डिज़ाइन किया जाता है। अब यहाँ पर देखा जाए तो हमको सबसे पहले तो डायग्राम को अच्छे से रीड करना आना चाहिए, तब के कंडीशन में कोई भी आदमी डायग्राम रीड कर सकता है। तो यहाँ पर तो मैं इस वीडियो में उतना ज़्यादा एक्सप्लेन तो नहीं कर सकता, क्योंकि देखिए मेरे जो क्लास होता है उस क्लास के अंदर में मैं दो दिन तक टू डे कंप्लीट डायग्राम ही रीड कराता हूँ, तब के कंडीशन में स्टूडेंट अच्छे से रीड कर पाते हैं कि कौन सा लाइन कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है, कितने वोल्टेज कहाँ पर कितने मिलने चाहिए, है ना, एक लाइन के ऊपर में कितने कितने लाइन अलग से निकले हुए हैं, तो वो लाइन क्या क्या काम के लिए है, तो वो सारा क्या चीज़ है तुरंत क्लियर नहीं होता ना, मैं इस एक वीडियो में कवर कर सकता हूँ। जितना बनेगा उतना मैं एक्सप्लेन एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में। अब रही बात जैसे कंपोनेंट की जानकारी, जैसे कि हमको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर सी ग्यारह जो जीरो दो लिखा हुआ है, ये तो ये क्या है हमारी कैपेसिटर। तो हम क्या है सी से कैपेसिटर को जानते हैं, डी से डायोड को जानते हैं, आर को रजिस्टर से जानते हैं, सॉरी रजिस्टर को आर से जानते हैं, और एल है वो हमारी कॉइल होती है, ठीक। तो वो ऐसे टाइप के इसके जितने भी कंपोनेंट हैं उस कंपोनेंट को डायग्राम के बेस में हमको पढ़ना भी आना चाहिए। जिसके जितने भी आईसीस हैं इस बोर्ड के अंदर में जो लेआउट में दिया जाता है वो यू सीरीज से स्टार्ट होता है, क्रिस्टल एक्स से स्टार्ट करते हैं, किसी में यू से भी स्टार्ट किया जाता है, है ना। कनेक्टर जितने भी हैं, जो हमारी चार्जिंग कनेक्टर है, सॉरी वो चार्जिंग जैक है, जैक जो है जैसे कि कम्बो की जैक हो गया, सीसी बोर्ड से जो आए हुए वाले जैक हो गए, चाहे कैमरा की जैक हो गया, तो वो सारे को हम जे से देखते हैं, ठीक है। तो हर एक चीज़ का थोड़ा थोड़ा अलग अलग है नाम, और उस नाम के अनुसार से हमको डायग्राम रीड करना होता है। तो ये होता है हमारा लेआउट। और जो डायग्राम जो चीज़ है ये रियल बोलोगे तो ये ओरिजिनल चीज़ होती है। कैसे ओरिजिनल? जब यदि हमारी कभी भी मदरबोर्ड डिज़ाइन किया जाता है तो इसी डायग्राम के बेस के अनुसार से देख करके डिज़ाइन होता है, इसलिए कभी भी हमारी डायग्राम गलत नहीं होता। डायग्राम देख करके बोर्ड की डिज़ाइन की जाती है, बोर्ड की सर्किट के अंदर में जो लेयर बने हुए हैं इसी डायग्राम के माध्यम से वो पूरा लेयर बना रहता है। और एक चीज़, जितने भी हमारे हार्डवेयर सॉल्यूशन हम पीछे जो देखे हैं Lesson 1 में, जितनी भी हार्डवेयर सॉल्यूशन आपने देखा वो सारी हार्डवेयर सॉल्यूशन इसी के मदद से किया जाता है। जैसे कि हम लोग एग्जांपल एक कॉपी में ड्राइंग जो करते हैं, वही ड्राइंग वो बोर्ड में डायरेक्ट पेंट के जरिए से करते हैं। वो क्या है, वो डायरेक्ट लाइफ आप उसी के ऊपर में वो डिज़ाइन करते हैं, और बुक में आप बनाएंगे तो उसमें आप एक डिब्बा बना करके आईसी बनाएंगे, है ना, ऐसे ही टाइप के आपके हाथ से मैनुअली ऐसे डिज़ाइन बनाएंगे। तो जितनी भी आप हार्डवेयर सॉल्यूशन देखते हैं वो पूरे डायग्राम के अनुसार से बनता है। इसी डायग्राम को देख करके बनाया जाता है कि कौन सा लाइन कहाँ जाता है, कहाँ आता है। कुल मिलाकर के ये मैप है। हमको कोई भी कंपोनेंट, एग्जाम्पल फॉर यहाँ पर मेरे एक कंपोनेंट ले लेता हूँ सी बारह ग्यारह, अगर ये शॉर्ट है, ठीक है, सी बारह ग्यारह यदि शॉर्ट है तो इसको हमको जानना है कि ये कहाँ से आ रहा है। जैसे हम लोकेशन हम कहीं भी देखते हैं ना कि सर्च करके कि हमको यहाँ जाना है, तो वो दिखाते जाता है रास्ते में क्या क्या पड़ते हैं, कौन से मकान पड़ता है, कौन सा पेट्रोल पंप पड़ेगा, होटल कौन सा पड़ेगा, है ना, खाली जगह कौन सा है, तो वो रूट बनते जाता है सेम लोकेशन जैसा है। हमको कहीं भी जाना है तो हमको क्या है, बिना लोकेशन के तो हम जा नहीं सकते। हमको जब तक कोई गाइड करने वाला ना हो तब तक हम पहुंच नहीं सकते। अगर हमारे पास गाइड करने वाला नहीं है, हम हमारे पास यदि लोकेशन है तो उस लोकेशन को ट्रेस करते मैप के जरिए से हम पहुंच जाते हैं। सेम वही ये भी है, हम एक कोई भी चीज़ को अगर हम इसको सी बारह ग्यारह जो लिखा हुआ है इसको हमको जानना है कि ये कहाँ से आया है और कहाँ जा रहा है।
ठीक, हम इसके लिए हम एक थर्ड पर्सन बन रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को हमको ट्रेस करना है, इसको पता लगाना है कि ये कहाँ से आया और कहाँ गया, तो उसके लिए हमको डायग्राम की ज़रूरत है। ये तो हमारा लेआउट है, लेआउट से हम इस, जैसे कि मान जाए मैंने अभी क्या बोला कि ये कैपेसिटर शॉर्ट है, अब इसको पता लगाना है कि ये कौन कौन से लाइन से आया हुआ है, तब तो हम उसकी शॉर्टिंग को क्लियर करेंगे कि ये लाइन यहाँ से यहाँ आ रहा है तो ये भी ख़राब हो सकता है या तो वो भी ख़राब हो सकता है। तो हमने इसको कॉपी किया, कॉपी के बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद में जब हम नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पर एक डिब्बे में भी दिखाया तो इसको हम छोड़ते हैं, नेक्स्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ पर इस कैपेसिटर को जब हम देखते हैं तो एक मिनट, हम्म, तो देखिए यहाँ पर हमने सी बारह ग्यारह को सर्च किया डायग्राम के अंदर में, तब हमको पता चला कि voltage display cap one, voltage display cap two, मतलब ये जो नाम दिया गया है हमको ये पता चल गया कि ये कैपेसिटर जो है एक साइड से आईसी से जुड़ा है और दूसरे साइड से भी आईसी से जुड़ा है। इसकी कोई भी जितने भी दोनों टर्मिनल हैं, दोनों टर्मिनल आईसी के साथ में अटैच है। हमको तो ये पता चल गया ना, यदि ये कैपेसिटर खराब है तो घूम फिर करके यही आईसी से ही है, या फिर उसके ये केप ही खराब रहेगा। ये दो ऑप्शन हो सकते हैं। हमको पता चल गया कि ये आईसी से इसी आईसी के अंदर जा रहा है और इस आईसी की नंबर हम देखना चाहेंगे तो यहाँ पर है you sorry P M I छः सौ बत्तीस। तो इससे हमको मतलब नहीं है, इस डायग्राम के अंदर में आईसी नंबर से हमको मतलब नहीं होता, हम इसकी आईसी की जो नाम है उससे मतलब रहता है। तो ये आईसी कौन सा है यदि हमको पता लगाना है तो हम यहाँ पर लेंगे, देखो यू ग्यारह जीरो एक ई, तो हमको ई से भी मतलब नहीं है। यहाँ पर जो ई लिखा हुआ है इस ई से मतलब नहीं, ई से मतलब क्या चीज़ है, जैसे कि एक ही यहाँ पर देखिए ये एक हो गया, दो हो गए, तीन हो गए, चार हो गए। यहाँ पर एक ही आईसी का चार डिज़ाइन अलग-अलग दिया गया है अलग-अलग सेक्शन वाइज के अनुसार से। तो इसमें क्या कर रहा है, अगर ये यू ग्यारह जीरो एक ए लिख देगा, यू ग्यारह जीरो बी लिख देगा, यू ग्यारह जीरो सी लिख देगा, यू ग्यारह जीरो ई वन ई लिख देगा, ऐसे मतलब ए बी सी में इसको वो कर देगा, अलग-अलग पार्ट कर देगा। तो हमको ये ई से हमको मतलब नहीं है, ओनली हमारा आईसी का नंबर जो है यू ग्यारह जीरो एक है। हम लेआउट में आएंगे और लेआउट में हम इसको सर्च करेंगे, यहाँ पर पेस्ट करेंगे और पेस्ट करके हम सर्च करेंगे। तो देखो यहाँ पर क्या लिखा रहा है, नो मैच फंड, मतलब ये मैच नहीं कर रहा है ये नंबर। तो मैंने क्या बोला, हमको ए बी सी डी जो शुरू में जो लिखा रहेगा हमको उससे मतलब नहीं, तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे इसको यू ग्यारह जीरो वन, ठीक, यू ग्यारह जीरो एक को मैं यहाँ पर सर्च करूँगा तब के कंडीशन में ये आईसी को पकड़ेगा या फिर नहीं पकड़ेगा। ऐसे बहुत सारे जगह ऐसे केस बनते हैं जहाँ पर फंस फंस जाते हैं सब लोग। तो ऐसे बहुत सारा चीज़ है जिसको तो मैं इस वीडियो में उतना कंप्लीट नहीं कर सकता, जितना बन रहा है उतना कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर इसको सर्चिंग में लेने के बाद में हमको ये पता चल गया कि ये आईसी है और ये कैपेसिटर की जो डिज़ाइन हमने कैपेसिटर इस वाले कैपेसिटर को चेक किया था तो ये इस आईसी से निकल करके इसी आईसी में जा रहा है। हम इस कैपेसिटर को बाहर निकालेंगे और देखेंगे क्या ये दोनों लाइन में शॉर्टिंग आ रहा है। जब कैपेसिटर को हम बाहर निकाल लेंगे तो दो टर्मिनल खाली मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हम चेक करेंगे शॉर्टिंग और यहाँ चेक करेंगे, तो यदि दोनों जगह शॉर्टिंग हट गया तो ये केप हमारी शॉर्ट है, और अगर इसमें से एक जगह शॉर्टिंग है एक जगह नहीं है और कैपेसिटर उस कंडीशन में तो ओके रहेगा। तो उस कंडीशन में ये लाइन के लिए हमको इस आईसी को उतारना पड़ेगा, ये लाइन शॉर्ट रहेगा तो ये आईसी को उतारना पड़ेगा, मतलब कुल मिलाकर के हमको इसी आईसी को उतारना पड़ेगा। ठीक, तो इस टाइप का इसका यूज लेना होता है हमको, कोई भी चीज़ को इसके अंदर में ट्रेसिंग लेना है। देखिए तो पहले तो हमको लेआउट की ही ज़रूरत पड़ता है। अगर हमको वी बस की लाइन ढूंढना है तो हम कैसे ढूंढेंगे? तो वी बस की लाइन हमको पता है कि हमारी वी बस की लाइन किससे आती है, सब बोर्ड में से। सब बोर्ड में से ऊपर पत्ते के जरिए से इस बोर्ड में कनेक्ट होता है जो जैक से। तो हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है जे तेईस जीरो एक। अब इसको हम कॉपी कर लेने के बाद में सीधा हम जाएंगे डायग्राम के अंदर। तो यहाँ पर हमने पेस्ट किया, पेस्ट करने के बाद में देखिए यहाँ पर हम ढूंढेंगे वी बस। तो ये देखिए यहाँ पर नीचे में लिखा हुआ है वी बस, तो दोनों साइड से चरचर लाइन, मतलब कनेक्टर के चरचर पिन के साथ में कनेक्ट है, लेफ्ट राइट दोनों, 24 से 21 और 17 से 20। तो यहाँ पर हम बजर में भी चेक करेंगे तो ये आठों लाइन एक साथ बजर देगा। ठीक है, अब इसको हमको ट्रेवल कराना है, ये कहाँ से कहाँ तक जा रहा है। ठीक है, इसके बीच में कौन कौन सी चीज़ पड़ रहा है, कौन सा पुलिया पड़ रहा है, कौन सा मेडिकल पड़ रहा है। ठीक है, एग्जाम्पल है, मैं समझाने के बेस में समझा रहा हूँ। तो अगर इस चीज़ को हम लेके चलेंगे तो इसके बीच में कितने कंपोनेंट आने वाले हैं, कि कहाँ कहाँ क्या है और कौन कौन सा सीरीज में है, कि कौन सा पैरेलल में है, कि यहाँ से लाइन कौन सा और चेंज हुआ है, तो सारी चीज़ को जानना है तो हमको इसको डायग्राम को हमको ट्रेवल करना पड़ेगा, ट्रेसिंग करके हमको आगे देखते देखते चलने पड़ेंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पर आ गए तो यहाँ पर देखो हम जो चीज़ पकड़े हैं वो हमारा ओनली वी बस है, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, V bus underscore U S B underscore I N, तो ये लाइन हमारा नहीं है। ठीक है, हम फिर से नेक्स्ट करेंगे, ये हमारी नाम है। हम यहाँ पर जो लिखा हुआ है सर्च कर रहे हैं वही नाम आना चाहिए, तब हमको क्लियर होगा कि हाँ हम ये लाइन को पकड़े हैं। अब ये लाइन से देखो यहाँ पर हमारे आने के बाद में यहाँ पर एक आईसी लगा है, जो होगा लगभग O V P I C ही रहता है। ठीक है, तो O V P I C ये है। इस O V P I C के अंदर में ये इनपुट हुआ है, कितने बॉल में, 1 2 3, और इसमें एक कैपेसिटर भी यूज किया गया है।
ठीक है, इसके अंदर आने के बाद में फिर से नेक्स्ट करते हैं और कहीं जा रहा है क्या, तो यहाँ पर एक टीपी भी है, तो टीपी भी पता चल गया कि हमको यहाँ पर एक टीपी भी मिलने वाला है। अगर इस टीपी को ढूंढना है हमको तो टीपी चौबीस तेरह को हम कॉपी करेंगे और लेआउट में जब हम आएंगे यहाँ पर जैसे ही पेस्ट करेंगे तो ये देखिए हमारी टीपी चौबीस तेरह यहाँ पर आ गए। जस्ट हमारी जो कनेक्टर है, कनेक्टर के बगल में है हमारा टीपी। ठीक है जी। अब यहाँ पर फिर से हम वी बस को आगे देखते हैं और कहाँ जा रहा है, लाइन ख़त्म, ये तो लाइन हमारा नहीं है। ठीक है, ऐसी आवाज़ आनी चाहिए तो लाइन ख़त्म रहता है आपका। ये भी लाइन हमारी नहीं है क्योंकि ये तो ओ वी पी के आउटपुट की लाइन है, तो हम इसको वी बस नहीं बोलेंगे। ये हमारा नाम चेंज हो गया। कोई भी सीरीज में कोई भी कंपोनेंट आता है तो नाम चेंज हो जाता है, मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बताया हूँ। ठीक है, तो ऐसे कोई भी बीट, ऐसे भी कोई भी ट्रेसिंग को ट्रेसिंग करना है, जैसे कि कोई भी कंपोनेंट को जानना है कि वो कौन से लाइन का है, मतलब रियलिटी बोलोगे तो हम इसी के बेस से पूरे हार्डवेयर सॉल्यूशन हो, चाहे कोई भी सर्किट, चाहे कुछ भी बनाते हैं, तो सारी डिज़ाइनिंग इसी के अनुसार से हम बना पाते हैं। अब बोलोगे कि वीवो का तो डायग्राम मिलता नहीं, तो बोर्नियो के अंदर में तो पूरी हार्डवेयर सॉल्यूशन दिया गया है, तो वह ऐसा नहीं है, उसका डायग्राम उसके पास नहीं है, लेकिन उनके पास डायग्राम की नॉलेज है। मेरा बोलने का मतलब ही यही है कि यदि आपके पास में डायग्राम नहीं है तो पर भी आपके पास में डायग्राम की नॉलेज है तो आप विदाउट डायग्राम भी इजीली आप ट्रेसिंग कर सकते हैं कोई भी सर्किट को। ठीक है, तो उसी का सहारा, इसी का सहारा, इसी के ज्ञान की सहारा लेते हुए बोर्नियो ने भी वो डिज़ाइन किया है वीवो, ओप्पो सारे चीज़ का। जब आप बीट में पढ़ेंगे तो बीट जो डेटा शीट पढ़ेंगे तो डेटा शीट के अनुसार से वो डिज़ाइन अपना बनाना स्टार्ट कर देता है। आप उसी को पढ़ोगे तो आपको ऐसे ही पता चल जाएगा कि ये डिज़ाइन है, इसको कहाँ से लेकर के कहाँ तक कनेक्शन रहेगा और किस में जाएगा, एक अनुमानित आपको समझ आ जाएगा। तो कुल मिलाकर के घूम फिर करके बोलने का मतलब यही है कि आपकी डायग्राम की यदि नॉलेज है तो विदाउट डायग्राम भी बढ़िया से आप ट्रेसिंग कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर मैं ट्रेसिंग का एक फार्मूला यहाँ पर मैं ख़त्म करता हूँ, इससे ज़्यादा तो उतना ज़्यादा एक ही वीडियो में एक्सप्लेन करना मुश्किल होगा। ठीक है, क्योंकि मैंने बताया कि दो दो दिन तक मेरे को रीड कराना होता है क्लास के अंदर में, तब जा करके सही से वो लोग रीड कर पाते हैं। ठीक है, सुबह दस बजे से स्टार्ट करता हूँ क्लास, समथिंग आठ बजे तक चलता है रेगुलर, उतना टाइम तक दो दिन तक रेगुलर करने के बाद वो बढ़िया से ट्रेसिंग कर पाता है। ठीक है, तो अब इतना छोटे से वीडियो में तो उतना ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा। अब इसके सेकेंड में आते हैं। अब ये यहाँ पर एक थोड़ा सा इजी सॉल्यूशन दे रहा हूँ डायग्राम रीड करने का। कई लोग लाइन पकड़ने में बहुत दिक्कत होता है, बिना क्लास के काम कर रहे हैं तो उन लोगों को दिक्कत होता है ट्रेसिंग में, तो उन लोगों के लिए एक सरल उपाय है। हाँ भाई, लेकिन वो सरल उपाय है, लेकिन आपकी ट्रेसिंग मजबूत नहीं होने वाला। ठीक है, मेरे खुद के स्टूडेंट को उसकी यूज करने के लिए मैं खुद मना करता हूँ, क्योंकि आप पहले बढ़िया से सीख जाओ उसके बाद उसका यूज लेना। कंबाइन करना, ठीक है, कंबाइन करना मतलब दो चीज़ों को एक के साथ कंबाइन करके उसको ट्रेसिंग लेना। तो इसके अंदर में दो टाइप के बेनिफिट हैं। कैसे टाइप के दो टाइप के बेनिफिट मैं आपको समझाना चाहूँगा। सबसे पहले मैंने जो मॉडल निकाला है उसका एक चीज़ निकालता हूँ, सेवन ए का बीट मैप मैं पहले लेता हूँ, जो आपको कल पढ़ाया था, सॉरी पिछले लेसन में पढ़ाया था, कल बोलूँगा तो फिर दिक्कत होगा। यहाँ पर मैं एम आई का ले लिया seven A, Redmi seven A, ये रेडमी सेवन ए, इसका मैंने बीट मैप भी ले लिया। अब देखिए यहाँ पर मेरे पास में तीन चीज़ें हैं। मेरे पास एक तो डायग्राम है इसका, प्लस लेआउट है, प्लस बीट मैप है। मैंने तीनों चीज़ लिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे को कंबाइन किसके साथ करना है, डायग्राम के साथ में लेआउट के कंबाइन करना है कि डायग्राम के साथ में बीट मैप का कंबाइन करना है, ठीक है। तो ये चीज़ करना कैसे है, जैसे कि मैं सबसे शुरू में क्या करता हूँ, डायग्राम के साथ में मैं पहले लेआउट की कंबाइन करता हूँ। तो सबसे पहले मैं डायग्राम में मैंने जैसे ही क्लिक किया, यहाँ पर देखिए कंबाइन एक्टिव सिलेक्ट, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, क्लिक करूँगा, ठीक। क्लिक करने के बाद में फिर से डायग्राम छोड़ करके अब आ जाऊंगा मैं डायरेक्ट लेआउट के अंदर में। मैं लेआउट के अंदर में आया, तो लेआउट के अंदर में आने के बाद में फिर से यहाँ पर ऑप्शन आ गया खाली, इसमें तो ऑलरेडी हमने क्लिक करके रखा है, लेकिन यहाँ पर जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर फिर से कंबाइन एक्टिव का खाली दिख रहा है, क्योंकि हम अभी लेआउट में आ गए हैं। इसमें अब जैसे ही मैं क्लिक किया, यहाँ पर document ready to combine to do you want to combine now, ठीक है। इसको रेडी है कंबाइन करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं, यस और नो के ऑप्शन, मतलब कैंसिल करना चाहते हैं कि ये ओके करना चाहते हैं, ठीक है। तो हम ओके करते हैं। तो ओके करने के बाद में अब क्या होगा, ये दोनों की कंबाइन यहाँ पर कर दिया, ठीक। दोनों को एक सर्चिंग बार के अंदर में वो लेके आएगा। जैसे कि मैंने अभी क्या बोला था आपको, यहाँ पर देखिए ये डायग्राम निकला हुआ है और ये हमारी लेआउट है। तो अभी हम जो सर्च किए थे सी बारह ग्यारह, इसी को हम सर्च किए थे। अब हम इसको डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक किए, देखो यहाँ पर क्या आ गया, जहाँ पर शुरू हम लोग आए थे उसी जगह आया, आया ना। इसके बाद फिर से नेक्स्ट किया, फिर से यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, यहीं पर मैंने एक बार क्लिक किया तो एक अलग जगह गया, फिर से इसी को डबल क्लिक किया तो उसके मेन जगह में आ गए। यहाँ पर हमको ये इजीली होगा, ट्रेसिंग करना इजी हो जाता है, बट इसके साथ में आप सोचोगे कि मैं डायग्राम सीखते हुए काम कर रहा हूँ तो वो गलत है। कभी भी कंबाइन अगर करके कभी भी आप डायग्राम रीड करते हैं तो कभी आपकी डायग्राम रीडिंग मजबूत नहीं होगा, ठीक है। सीख लो पूरा, उसके बाद में कंबाइन यूज करना। मैं आपकी इसके तरीके को तो मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आपकी यूज करना ना करना वो आपकी मर्जी है, ठीक है जी। अब यहाँ पर मैं इसको करता हूँ सी बीस ग्यारह, डबल क्लिक किया, देखिए यहाँ पर आ गए सी बीस ग्यारह। हमको इसको सर्चिंग नहीं करना पड़ रहा है, पकड़ के कॉपी करके हमको पेस्ट करके आगे लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ रहा है। अब यहाँ पर मैं सीपीयू के पास में यूँ जाता हूँ, यहाँ पर सी सत्रह बत्तीस, इसको डबल क्लिक किया, ये देखिए एम एम सी का है एक लाइन, इस ये लाइन के साथ में ये कैपेसिटर लगा हुआ है, हमारी वी सी सी आई ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये तो हम लेआउट के साथ में डबल क्लिक करके हम वहाँ पर जा रहे थे, जैसे कि हमारा ये देखिए, ये हमारी एम एम सी है तो एम एम सी में आ गया, ये हमारी सी पी यू है तो सी पी यू के लेयर में लेके चला जाएगा। तो कोई भी आई सी जैसे कि एल अट्ठारह सौ है तो एल अट्ठारह सौ यहाँ पर आ गए, एल अट्ठारह सौ के अंदर में, तो कोई भी कंपोनेंट को डबल क्लिक करेंगे डायरेक्ट उस डायग्राम में वो रीड कर देगा। पहला हमने क्या किया था, लेआउट के अंदर में हम उसको देखे थे। अब हम इसके अंदर में आ जाते हैं। अब हम यहाँ पर इस कैपेसिटर को हम सर्च करते हैं, क्या वो उस कैपेसिटर को यहाँ पर ओपन करता है। यहाँ पर सी उन्नीस जीरो पाँच, ये देखिए डबल क्लिक किया, यहाँ पर एन सी है, क्रॉस का चिन्ह है, यहाँ पर भी देखिए सी जीरो चार जीरो दो अंडर स्कोर एन सी लिखा हुआ है, एन सी मतलब नॉट कनेक्शन, ठीक है जी। अब हम डायग्राम के अंदर में से भी कोई भी कंपोनेंट को क्लिक करके हम ये पता लगा सकते हैं कि वो कौन से लोकेशन में है। जैसे कि यहाँ पर देखिए एल दो हज़ार नौ, इसको क्लिक किया, यहाँ पर आ गया ये जगह, ठीक है। इसको बोलते हैं कंबाइन। ये आर दो हज़ार पाँच, आर दो हज़ार पाँच को क्लिक किया, ये आ गया, ये है हमारे आर दो हज़ार पाँच। अब इसमें कोई नेटवर्क सेक्शन में मैं चला जाता हूँ, नेटवर्क सेक्शन के अंदर में आते हैं तो नेटवर्क सेक्शन के अंदर में मैं कोई एक आध ठो कंपोनेंट को करता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देखिए एल सत्ताईस उन्नीस, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा एल सत्ताईस उन्नीस, तो ये देखिए नेटवर्क सेक्शन के अंदर में आ गया। तो कुल मिला के ये हमारी कंबाइन जो किया जाता है, तो हमको इसमें कोई भी चीज़ को सर्चिंग नहीं करना पड़ता है कंपोनेंट को। लेकिन यदि आप उसको नाम को लेके चलना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है W T R underscore P R X वाली लाइन, तो ये पूरा कॉपी नहीं हो रहा है, मैं छोटा कर लेता हूँ, इसको लिया। यहाँ पर B twenty eight B underscore T R X underscore T X M वाली लाइन को मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद में यहाँ पर नहीं आने वाला, क्योंकि यहाँ पर कोई नाम नहीं मिलेगा लाइन का, ओनली कंपोनेंट का नाम मिलेगा लेआउट के अंदर में। इसको मैंने जैसे ही डबल क्लिक किया, उसके बाद हमको यहाँ से नेक्स्ट करके हम आगे आगे जा सकते हैं। यहाँ पर अलग से डायग्राम को एक सिंगल रीड कर सकते हैं, ठीक। एक दो एक दो, मतलब यहाँ से लाइन ओनली फोर यहाँ से यहीं तक गया है, ठीक है। ये लाइन का हो गया। और इससे पहले जो कर रहे थे हम लोग कंपोनेंट को ट्रेसिंग कर रहे थे, ये होती है इसकी कंबाइन, ठीक है। अब इसको मैं काट दिया। अब काटने के बाद में अब मेरे को कंबाइन करना है लेआउट के साथ।
ठीक, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लेआउट को मैं काट दिया। अब बचा मेरे पास क्या बचा, बीट मैप बचा हुआ है और डायग्राम बचा है। तो इसमें भी वही प्रोसेस करूँगा। यहाँ पर कंबाइन एक्टिव में सेलेक्ट है, यहाँ पर कंबाइन में मैं क्लिक करूँगा और ओके करूँगा। तो ये क्या हो गया हमारे बीट मैप के साथ में, बीट मैप जो होता है वो हमारा बन गया लेआउट। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे कि देखते हैं, यहाँ पर कोई भी कंपोनेंट को मैं सर्च लेता हूँ, आर, एक मिनट, ये क्लिक किया, सॉरी यहाँ पर क्लिक किया तो ये नंबर है आर तेईस सत्रह, ये हमारी आर तेईस सत्रह, ये क्लिक किए तो वो तो उसी में रहेगा। अगर हम इसको आर तेईस अट्ठारह को क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारे आर तेईस अट्ठारह, ये लाइन कहाँ से कहाँ जा रहा है इसको भी सर्च करना है तो ये भी सर्चिंग में आ जाएगा। अगर हम इसके अंदर में भी जाते हैं और इसके अंदर में से कोई कंपोनेंट को हम सर्च करते हैं तो ये उस कंपोनेंट को पूरा दिखा देगा। देखिए आर तेईस सोलह को मैंने सर्च किया, यहाँ पर आर तेईस सोलह सर्चिंग में आ गया। ठीक है, तो देखिए सामने वाले जो आ, मैं ये बोल रहा हूँ कि बेसिक लड़कों के लिए है ये, लेकिन एक्चुअल में बोलोगे तो बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जो लोग स्किल बढ़िया होने की वजह से हम एडवांस में है बोलते हैं, वो गलत है। ठीक है, ओनली हैंड स्किल सही करने से आप एडवांस लेवल में नहीं पहुँचे हैं। उसकी डायग्राम के बेस के अनुसार से अगर आप पढ़ते हैं, काम करते हैं, तो वो आपकी लेवल एडवांस वाली बात होगी। ठीक है, अब टूल तो हम ले लिए, देखिए एक छोटा टूल है, इस टूल के अंदर में इतना सारा चीज़ है तो पर भी इसमें से जो सॉल्यूशन है हम सही से ले नहीं पाते। तो वही चीज़ है कि हम उस टूल को छोटा मान रहे हैं, ये हमारी सोच की वजह से हो रहा है। हम उसके अंदर में जो फीचर दिया है उसको किस किस मोड के तरीके से हम उसका यूज ले सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, तो ये रहा हमारी कंबाइन वाली लाइन का। अब उसके बाद में मैं बैक आता हूँ। अब मैं इसको डायग्राम हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है जितना बना मैंने एक्सप्लेन किया। अब मैं आ जाता हूँ सिस्टम ऑन चिप। तो सिस्टम ऑन चिप को तो मैं ज़्यादा लंबा नहीं लूँगा, शॉर्टकट लूँगा। यहाँ पर जो सोर्स है, डायग्राम है जो सीपीयू का, सारे सीपीयू, एक सीपीयू जैसे कि मैंने अभी लिया एम एस एम नवासी चालीस एट नाइन फोर जीरो, तो उस सीपीयू में कैसे टाइप की डिज़ाइन किया गया है, उसके लिए इनपुट रिक्वायरमेंट कौन सा है, आउटपुट रिक्वायरमेंट कौन सा है, तो पूरे सर्किट को एक मिक्स करके बनाया गया है सिस्टम ऑन चिप। यहाँ पर जैसे कि देखा जाए, मैं पी एम नवासी चालीस का पावर आईसी लगा है और सीपीयू है एम एस, एम एस एम नवासी चालीस। यहाँ पर अगर पावर की बात की जाए तो पावर आईसी के अंदर में यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर देखिए V D D S six V P H power, तो ये क्या चीज़ है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि कभी भी कोई भी सर्किट के अंदर में यदि आपको वी डी डी लिखा हुआ अगर मिलता है तो समझ जाना वो किसी सेक्शन के लिए खाना है।
मतलब कोई भी सेक्शन को इनपुट रिक्वायरमेंट जो बन के जा रहा है उसको वीडीडी बोला जाता है। ठीक है, जैसे कि हम लोग जो खाना खाते हैं वो हमारी वीडीडी, ठीक है, एग्जांपल दे रहा हूँ। जो भी चीज़ है, जैसे कि एक आईसी है, इस आईसी को सबसे पहले चालू होने के लिए हमको कुछ चीज़ को वोल्टेज देने पड़ेंगे, तब ये एक्टिव होगा, तब इसकी बाकी प्रोसेस काम करेगा। तो इसको चाहिए वीडीडी, तो उसी को यहाँ पर वीडीडी मेंशन किया जाता है। तो कुल मिलाकर बोलने का मतलब क्या है, यदि हमारी S six, S five, S four, S three, S two, S one, S one से लेकर के एस सिक्स तक के हमारे बक सर्किट है, उस बक सर्किट को इनपुट सप्लाई देना है पहले, तो इनपुट के रूप में क्या गया है, वीपीएच पावर। तो वीपी, अब अगर इसी को उल्टा पढ़ोगे तो वीपीएच पावर यहाँ से गया हुआ है एस सिक्स लिए वीडीडी बन के, मतलब वीडीडी जो वोल्टेज है एस सिक्स का इनपुट सप्लाई हमारा वीपीएच पावर है, तब यह अपना आउटपुट करेगा। जैसे कि इसको देखना चाहेंगे कि एस सिक्स को हमने वीपीएच पावर दिया तो एस सिक्स इधर आ जाते हैं आउटपुट में, तो यहाँ पर देखो एस सिक्स आउटपुट में कितना वोल्टेज निकाल रहा है, वन पॉइंट टू वोल्ट ये, और ले कितना रहा है four point two VPH power. VPH power लेकर के ये बना रहा है फोर। ऐसा है इसके सर्किट के अंदर में यही सारे चीज़ मेंशन है, जितने सारे बक और एलडीओ और कंट्रोलिंग सर्किट, ये सारी चीज़ को इसके अंदर मेंशन किया है। ये हमारी एलडीओ है, एल वन से लेकर के एल ट्वेंटी थ्री तक के एलडीओ इसके अंदर में है, जो हमारी आउटपुट वोल्टेज बनेंगे। ठीक है जी, यहाँ साइड में आते हैं तो इसकी कंट्रोलिंग सर्किट पूरा दिए रहेगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ से लेकर के ये सारी हमारी कंट्रोलिंग सर्किट है कि इस पावर मैनेजमेंट को, पावर को और मैनेजमेंट को और सीपीयू के अंदर में से जितने भी लाइन चल रहे हैं वो सारी चीज़ की मैनेजमेंट है। इसको इसीलिए कंट्रोल बेस बोलते हैं कि हर एक चीज़ की कंट्रोल होती है कि कौन किसको हैंडल कर रहा है, कौन इनपुट करा रहा है, कौन आउटपुट करा रहा है, ये सारी जानकारी, हल्का फुल्का नॉलेज है तो ये सारी कंट्रोल बेस के ऊपर में भी आप इजी तरीके से काम कर सकते हैं। ठीक है, इसको ये जो हम अभी आए हैं सिस्टम ऑन चिप के अंदर में, तो जितने भी आईसी दिए हुए हैं तो सीपीयू से कौन कौन सा लाइन इनपुट होता है, आउटपुट होता है। जैसे कि यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये सारे जितने भी वोल्टेज आप देख रहे हो, ये सारे इनपुट आउटपुट इनपुट आउटपुट ये सारा चीज़ दिया गया है इसके अंदर। जैसे कि यहाँ पर हम यू एम सी की बात की जाए, यहाँ पर देखिए L P D D R के लिए क्या क्या जा रहा है, तो ये आपको लाइन भी आप अलग से मेंशन करके वो कर लोगे कि हाँ ये इतने सारे चीज़ रैम की लाइन है। और यहाँ पर ई एम सी की लाइन की बात की जाए तो यहाँ पर ऊपर जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पर ई एम सी के लिए क्या चाहिए, डेटा जीरो से डेटा सेवन तक, मतलब आठ लाइन की हमारी डेटा की लाइन चाहिए, ठीक है, वीसीसी वीसीसी क्यू चाहिए, ठीक है, और क्लॉक, सीएमडी, रीसेट, ये सब चाहिए। तो ये इतने सारे लाइन जो होंगे ओनली फॉर ईएमएमसी के लिए, जो रोम के लिए होगा, और रैम के लिए ये सारी लाइन। तो ईएमएमसी में जो रोम होता है, रोम के लिए उतने ज़्यादा लाइन की ज़रूरत नहीं पड़ता, सबसे ज़्यादा लाइन जो रहते हैं वो सारी रैम के लिए रहता है, ठीक है। तो यहाँ से बहुत सारा चीज़ क्लियर कर सकते हैं कि हाँ इसके अंदर में भी बहुत सारा चीज़ ऐसा है जो काम का चीज़ दिया गया है, ठीक है। तो आज का वीडियो लंबा हो जाएगा, बस इतना ही मैं इसके अंदर में बनाऊंगा और मेरे तरफ से जितना बना मैं एक्सप्लेन करने का कोशिश किया हूँ। और आपको कैसे लगा इसको थोड़ा सा कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हाँ वीडियो सही से बन रहा है, तो आगे के लेसन को भी बढ़िया समझाने की कोशिश करूँगा कि कैसे और क्या-क्या चीज़ है इसके अंदर में फीचर, ठीक है, उसको मैं इसके अगले लेसन में मैं क्लियर करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, ठीक है, नमस्कार।